ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सद्गुरु साई नमो नमः। ओम साई राम, जय साई राम। आप सबका एक बार फिर से स्वागत है बाबा के चैनल साई TERE NAAM में। मैं साई ज्योति आज फिर लेकर आई हूँ SAWAAL APKE JAWAAB SAI KE। सबसे पहले मैं आपको एक बार बता देती हूँ कि आपको अपने सवालों के जवाब प्राप्त करने के लिए आपको सबसे पहले दो मिनट के लिए बाबा का ध्यान करना होगा। दिल से बाबा को याद करिए, बाबा का ध्यान करिए, ऐसा एज्यूम करिए कि आप शिरडी समाधि मंदिर बाबा के समक्ष खड़े हैं और बाबा से प्रार्थना कर रहे हैं कि हे देवा, हमारे मन और दिलो दिमाग में चल रही चिंताओं को मुक्त करिए बाबा, और जो भी हमारे जीवन में समस्याएँ चल रही हैं, मुश्किलें आन पड़ी हैं, उनका निवारण करिए। तो बाबा ज़रूर आपके सही उत्तर देंगे। यदि आपको बाबा के ऊपर पूरा विश्वास है, पूर्ण श्रद्धा है, पूरा दृढ़ विश्वास है, तभी आपको अपने प्रश्नों के उत्तर सही प्राप्त हो पाएँगे। संशय, भ्रम, दुविधा, असमंजस, मोह तीन ही व्यक्तियों को नहीं होते। पहला वो जो ज्ञानी हो। पूर्ण ज्ञान होने से सभी प्रश्न, शंका, संशय आदि पहले ही हल हो जाते हैं, अतः भ्रम का अवसर ही नहीं होता। परंतु ये अत्यंत दुष्कर मार्ग है। पूर्ण ज्ञानी होना एक ही जन्म के प्रयासों में संभव ही नहीं है, अतः जनसाधारण के लिए ऐसा कर पाना निरा स्वप्न ही है। तो चलिए बाबा पर पूरी आस्था रखते हुए, पूर्ण विश्वास रखते हुए, पूरी श्रद्धा करते हुए आइए अपने प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करते हैं। तो चलिए आरंभ करते हैं। अगर किसी ने स्क्रीन पर दिखाए जा रहे फर्स्ट वाला दिया चूज किया है तो उनका लकी नंबर होगा, उनका लकी नंबर है 168। श्री साईनाथ की शरण में जाने से एक ही महीने में रोग शोक की निवृत्ति होगी। आस्था बनाकर रखें। यहाँ पर आपको उत्तर मिला है कि आपको बाबा की शरण में जाना चाहिए, बाबा की पूजा आस्था करनी चाहिए। अगर आप बाबा की पूजा करते हैं, आपकी बाबा के ऊपर पूरी आस्था है और जो भी आपके जीवन में बीमारियाँ चल रही थी, दुख चल रहे थे, वो एक ही महीने में समाप्त हो जाएँगे। इसलिए बाबा के ऊपर अपनी आस्था बनाकर रखिए, दृढ़ विश्वास रखिए, आपके जीवन से सारी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर किसी ने सेकंड वाला दिया यानी कि रेड वाला दिया चूज करा है तो उनका लकी नंबर है, उनका लकी नंबर है 165। लंबे अरसे से अटका हुआ कार्य यूँ अकस्मात पूर्ण होगा कि आपको हैरान हो जाएँगे। अन्न का दान भूखे व लाचार लोगों को करते रहे, यश के साथ सफलता भी प्राप्त होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है।
यहाँ पर आपको उत्तर मिला है कि आपका जो भी लंबे अरसे से काम नहीं हो रहा था, पेंडिंग कोई काम रुका हुआ था, तो आपका अचानक ऐसे पूरा हो जाएगा कि आपको कोई उम्मीद भी नहीं होगी। आप हैरान रह जाएँगे, आपका ऐसे काम बन जाएगा। सिर्फ आपको क्या करना है, भूखों को अन्नदान करना है और गरीबों की मदद करनी है। जहां आप जितना कर सकते हैं उतनी मदद करिए, आपके ऊपर ज़रूर बाबा की कृपा होगी और साईनाथ की कृपा के साथ साथ आपका इतना नाम हो जाएगा और आपको इतनी सफलता मिलेगी जीवन में कि आप इस चीज़ का कभी अनुमान तक नहीं लगा सकते। तो बाबा की पूजा आराधना करते रहिए, आपके सभी काम पूरे होते चले जाएंगे। बाबा आपको खुद ही मार्गदर्शन कराएंगे जीवन में। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अगर किसी ने लास्ट वाला दिया यानी कि ग्रीन वाला दिया चूज करा है तो उनका लकी नंबर होगा, उनका लकी नंबर है 156। कामकाज के झमेलों और व्यस्त घटनाक्रम के कारण समय का अभाव होगा, परंतु कैसे भी समय निकालकर नित्य साई सिमरन करें, सफलता व स्वास्थ्य लाभ होगा, प्रियजनों का कष्ट दूर होगा। यहाँ पर आपको उत्तर मिला है कि आप जीवन में जो डेली रूटीन है उससे हटकर थोड़ा सा बाबा के लिए भी समय निकालिए। माना कि आप अपने लिए समय नहीं निकाल पाते, आप अपने काम काज में बहुत ही ज़्यादा बिजी रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा व्यस्त रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा समय पूरे दिन में बाबा के लिए ज़रूर निकालिए। लेकिन जितना भी समय आप बाबा को दो, पूरी श्रद्धा के साथ पूरे भाव अर्पित करिए और नाम जाप ज़रूर करिए बाबा का, जिससे आपको जीवन में सफलता व स्वास्थ्य का लाभ होगा। और आपके जो भी डियर वंस हैं, आपके जो अपने हैं, अपने सगे संबंधी हैं, उनके कष्ट दूर होंगे, दुख दूर होंगे। तो ऐसा अवश्य करिए। ऐसा करने से आपके जीवन से सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। आशा करती हूँ आपको अपने प्रश्नों के उत्तर मिल गए होंगे। इसी आशा के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि ये आप ही का चैनल है, आप ही का परिवार है, तो इससे जुड़े रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक साई समरण करते रहिए, अच्छे कार्य करिए, किसी का दिल मत दुखाइए, बाबा के बताए हुए रास्ते पर चलिए, बेजुबान पशु पक्षियों की मदद करिए, हो सके तो अपने हर जन्मदिन पर एक वृक्ष जरूर लगाए, इससे बाबा बहुत प्रसन्न होते हैं। Positive thought of the day is, जिंदगी मिली है तो कुछ बनकर दिखाओ। क्या हुआ, अभी वक्त खराब है, हौसला रखो और उसे भी बदल कर दिखाओ। ओम साई राम, जय साई राम।